Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। और जो भी लाइफ में प्रॉब्लम होती है उसको हंस के सॉल्व कर रहे होंगे। लाइफ इज़ अ चैलेंज, उसमें जब तक प्रॉब्लम नहीं हो फिर उसको जीने का मज़ा ही नहीं आता है। बच्चों की भी छुट्टियाँ स्टार्ट होने वाली होंगी, कुछ बच्चों के एग्ज़ाम्स चल रहे होंगे, तो मम्माज़ ऐसे ही बिज़ी होंगी बच्चों की स्टडी को लेके। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसको मैंने बनाया है बचे हुए चावल से, लेफ़्ट ओवर चावल से। कभी-कभी आप दिन में राइस बनाओ और राइस बच जाता है, फिर आपको लगता है कि आप उसका क्या करो, तो आप इस रेसिपी को फॉलो कर सकते हो। ये बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में मैंने एक चम्मच कुकिंग ऑयल का ऐड किया है। कुकिंग कुकिंग ऑयल जब अच्छे से गर्म हो गया है तो उसमें मैंने एक छोटा टुकड़ा चिकन का लिया था, उसको छोटे-छोटे पीसेस में काट के ऐड कर दिया है और थोड़ा सा चम्मच के हेल्प से उसको हिला दिया है। फिर मैंने एक छोटी सी मिर्च मिर्च को दो टुकड़ों में बांट के ऐड कर दिया है। ये हरी मिर्च है। उसके बाद मैंने एक बहुत ही छोटा टुकड़ा प्याज का लिया था, उसको स्क्वायर शेप में काट के इसमें ऐड कर दिया है। अब मैं चिकन को और प्याज को और हरी मिर्च को फ्राई करूँगी। चिकन को पकने के लिए मैं उसमें ऐड करूँगी स्वाद के अनुसार नमक और उसके बाद एक चम्मच के करीब, एक छोटी चम्मच के करीब कुटी हुई काली मिर्च, ब्लैक पेपर। उसके बाद मैं बहुत ही वन फोर्थ टी स्पून के करीब इसमें डालूँगी अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। ये रेसिपी बहुत ही यमी यमी लगती है खाने में। अब चिकन को पकाने के लिए मैं इसको कवर करके तीन से चार मिनट छोड़ दूँगी लो फ्लेम पे। तीन से चार मिनट के बाद आप देखो चिकन बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया है। चिकन का सारा कच्चापन ख़त्म हो गया है। तो इसमें मैं ऐड करूँगी पीली वाली शिमला मिर्च। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ऐड करो, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हो। उसके बाद हरी वाली शिमला मिर्च और उसके बाद लाल वाली शिमला मिर्च। आप इसमें गाजर, बीन्स भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा काटा हुआ, बारीक काटा हुआ मैंने इसमें पत्ता गोभी ऐड कर दिया है और इन सबको मैं चिकन के साथ अच्छे से फ्राई करूँगी। ये सारा प्रोसेस आपको हाई फ्लेम पे करना है जिससे सब्जियों में अच्छा सा क्रंच आ जाए। उसके बाद मैंने इसमें वन फोर्थ टी स्पून के करीब सोया सॉस ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने इसमें रेड चिली सॉस ऐड किया है और हाफ़ ही टी स्पून के करीब मैंने इसमें विनेगर ऐड किया है। इन सारे सॉसेस को डाल के मैं सब्जियों के साथ हाई फ्लेम पे इसको अच्छे से फ्राई करूँगी। एक से दो मिनट फ्राई करने के बाद इसमें मैं बचा हुआ चावल ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। चावल ऐड करने के बाद आपको लो फ्लेम कर देना है। कुकटॉप का जो फ्लेम है उसको लो कर देना और लो फ्लेम पे आपको चावल को अच्छे से मिक्स करते हुए इसके साथ पकाना है, जिससे चावल में सारे सब्जियों का और चिकन का टेस्ट आ जाए, सॉसेस का टेस्ट आ जाए और आप जब इसको खाओ तो बहुत ही यमी लगे। चावल को मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है। उसके बाद इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन और लहसुन के पत्ते। ऐस इसको ऐड करने से ना इसका टेस्ट और इन्हांस हो जाता है, बहुत बढ़िया लगता है और विंटर सीज़न में तो ये ईज़िली मिल जाता है। अब प्याज के पत्ते और लहसुन के पत्ते को मैं चावल के साथ अच्छे से मिक्स करूँगी। आप देखो हमारा चावल, भुना हुआ चावल या चिकन फ्राइड राइस देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है। फिर इसकी मैं प्लेटिंग करूँगी तो आप देखो चावल के साथ चिकन के छोटे छोटे टुकड़े, पीली शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च और हरी शिमला मिर्च मिलके कितनी अच्छी लग रही है। तो बच्चे क्या बड़े भी अट्रैक्ट होंगे और चटपट इसको खा लेंगे। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर में शेयर करो और वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच किया करो। Thank you, bye bye, have a nice day.